हाय गाइस, नमस्कार। Spoken English Mithilesh Tiwari YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का पार्ट थ्री बताऊंगा। इसके पहले पार्ट वन पार्ट टू हो चुके हैं, उसको आप जाकर के देख लीजिएगा। रिकैप कर दे रहे हैं ताकि आपके समझ में आ जाए। तो सेंटेंस, कोई भी सेंटेंस, कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी कहानी, कोई भी कथन दो भागों में, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट में बांटा गया है। डायरेक्ट वे में, इनडायरेक्ट वे में किसी भी कथन को बांट देते हैं। डायरेक्ट को रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच दो भागों में बांटते हैं। रिपोर्टिंग स्पीच इन्वर्टेड कामा के अंदर होगी और रिपोर्टेड स्पीच इन्वर्टेड कामा के बाहर होगी। ठीक है, इतना भाग आपको पहले से पता होना चाहिए, मैंने बताया है, सीख लो। आज हम आपको असर्टिव सेंटेंस जो है बताएंगे, अर्थात डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते समय क्या क्या सावधानियां असर्टिव सेंटेंस में रखनी है, इसको हम बताएंगे। तो असर्टिव सेंटेंस जिसे साधारण वाक्य कहते हैं, इसको दो भागों में बांटा गया, दो भाग किए गए, एक पॉजिटिव एक निगेटिव। और इसी असर्टिव सेंटेंस को डिक्लेरेटिव सेंटेंस और स्टेटमेंट सेंटेंस कहते हैं। तो डिक्लेरेटिव सेंटेंस और स्टेटमेंट सेंटेंस, तो पॉजिटिव, निगेटिव और पॉजिटिव जो पॉजिटिव मीनिंग देती है और पॉजिटिव सेंस देता है, यस सेंस देता है, जिसे हाँ कहते हैं, जिसे सकारात्मक कहते हैं। निगेटिव जो निगेटिव निगेट होता है, निगेशन होता है, अर्थात नकारात्मक होता है, ये निगेटिव मीनिंग देता है और निगेटिव सेंस देता है। नो, इसका नो सेंस होता है और ना इसका अर्थ होता है नकारात्मक, इसको बोलते हैं। तो असर्टिव सेंटेंस दो भाग, एक पॉजिटिव जिसे अफर्मेटिव कहते हैं और निगेटिव। ठीक है, अब हम रूल देते हैं, देख लेते हैं जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बनाते हैं असर्टिव सेंटेंस का क्या क्या रूल होना चाहिए, क्या क्या रूल है। तो रूल फर्स्ट है असर्टिव सेंटेंस के रूल कौन कि पहला एक कनेक्टर that का प्रयोग करना। असर्टिव सेंटेंस जो है दो, एक निगेटिव एक पॉजिटिव में, तो सबसे पहले जो है रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के बीच में हम कनेक्टर that का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब रिपोर्टिंग स्पीच जो होगी इन्वर्टेड कामा के बाहर होगी और रिपोर्टेड स्पीच जो होगी इन्वर्टेड कामा के अंदर होगी। कनेक्टर that का प्रयोग करेंगे और इस दैट का अर्थ हो जाएगा कि, और इस कामा को, इस कामा को, इस कामा को हटा देंगे या फुल स्टॉप लगा देंगे, अर्थात पंक्चुएशन के तहत ये नियम आ जाएगा। तो दूसरा नियम है क्या, किसका, पंक्चुएशन का, अर्थात इस कामा को, इस कामा को, इस कामा को, सिंगल इन्वर्टेड कामा को और डबल इन्वर्टेड कामा को रिमूव कर देंगे, हटा देंगे। ठीक है, और कनेक्टर that conjunction that का प्रयोग कर, कर देंगे कब, रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के बीच में। ठीक है, अब अब हम देख लेते हैं कि रिपोर्टिंग स्पीच के वर्ब का क्या रूल है। रिपोर्टिंग स्पीच के वर्ब का क्या रूल है, अर्थात रिपोर्टिंग स्पीच ये जो इन्वर्टेड कामा के बाहर होगी उसका क्या रूल है।
तो उसमें दो रूल हैं। एक रूल है वर्ब विद ऑब्जेक्ट, अर्थात टू के साथ ऑब्जेक्ट रहने पर, से के साथ, सेज के साथ क्या टू टू रहने टू रहने पर ऑब्जेक्ट रहने पर, अर्थात टू और ऑब्जेक्ट रहने पर, वर्ब विदाउट ऑब्जेक्ट अर्थात ऑब्जेक्ट ना रहने पर। ये दो रूल होते हैं रिपोर्टिंग स्पीच के, वर्ब का रूल है। ठीक है, अब रिपोर्टेड स्पीच का क्या रूल है? तो रिपोर्टेड स्पीच का जो रूल है, रिपोर्टिंग स्पीच यदि प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है तो रिपोर्टेड स्पीच का जो टेंस है ये वर्ब नहीं चेंज होता है। यही रूल है, आप देखिएगा पहला रूल कि यदि रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब किसी भी प्रेजेंट या किसी भी फ्यूचर में है, प्रेजेंट का मतलब आप समझ रहे हैं कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, या तो यस या यस होगा, या यस होगी, या डू या डज लगा होगा। ठीक है, और फ्यूचर में विल या शैल होगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी। तो यदि रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर में है तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस या वर्ब में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, कनेक्टर that का प्रयोग करते हैं, फुल स्टॉप लगा देते हैं अंत में और इन्वर्टेड कामा को हटा देते हैं, दोनों सिंगल या डबल इन्वर्टेड कामा को हटा देते हैं, कनेक्टर that का प्रयोग करते हैं। ठीक है, प्रोनाउन की चेंजिंग होती है उसमें अभी हम नहीं जाते हैं। अब आपको थोड़ा सा सेंटेंस मैं देता हूं और आपके समझ में बाखूबी आ जाएगा कि क्या नियम यहाँ असर्टिव सेंटेंस में फॉलो हो रहे हैं। अब हम सेंटेंस के माध्यम से समझते हैं कि कैसे हम परिवर्तन करेंगे असर्टिव सेंटेंस को, किसमें, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में। तो इतना भाग आपका क्या है, ये डायरेक्ट है, इतना भाग डायरेक्ट है और इतना भाग रिपोर्टेड स्पीच है, इतना भाग रिपोर्टिंग स्पीच है। तो ये भाग जो है रिपोर्ट रिपोर्टेड स्पीच है और ये भाग रिपोर्टिंग स्पीच है, हमने उल्टा लिख दिया है। आपको इसको सीधा कर लेना है। सीधा कैसे करेंगे, he says he says to me comma, और ये वाला भाग यहाँ ले आएंगे, Ram is a good boy, और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर देंगे, फुल स्टॉप लगा देंगे। हमने सीक्वेंस कर लिया। अगर इस तरह का रहे तो आपको सबसे पहले रिपोर्टिंग स्पीच तैयार कर लेनी है, उसके बाद आप रिपोर्टेड स्पीच आप लिखेंगे। ठीक है, तो इसको हमने एस सेंस में लिख लिया, अर्थात ये पॉजिटिव है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे सेज है, सबसे पहले यहाँ पर कनेक्टर that का प्रयोग करेंगे हम, कनेक्टर that का प्रयोग हो गया। ठीक है, कनेक्टर that का प्रयोग हो गया रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के बीच में, दोनों कनेक्टर दोनों स्पीच को कनेक्ट कर दिया किसने, दैट ने। ठीक है, अब हम देखेंगे कि टू के बाद यहाँ पर ये मी ऑब्जेक्ट है, मी ऑब्जेक्ट है, तो जब मी ऑब्जेक्ट है तो सेज को हम क्या करेंगे, टेल्स कर देंगे। टेल्स क्यों कर देंगे, क्योंकि यहाँ ऑब्जेक्ट है। अगर यहाँ ऑब्जेक्ट है तो ये क्या हो जाएगा, टेल्स हो जाएगा। अगर यहाँ पर कोई प्लूरल सब्जेक्ट होगा और यहाँ पर से रहेगा और ऑब्जेक्ट रहेगा तब भी वो टेल में बदलेगा। ठीक है, तो ये हो गया he tells और मी।
टू को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया, टी टू को हटा दिया, ठीक है। He tells me that हो गया और इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। दूसरा रूल है कि रिपोर्टेड स्पीच के बारे में कोई परिवर्तन नहीं होता है। कब नहीं होता है? यदि रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है या टेंस प्रेजेंट में हो, ठीक है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। ये हो जाएगा Ram is a good boy और फुल स्टॉप लगा दिया। पंक्चुएशन में जाएंगे तो इस कामा को, इस कामा को, इस कामा को हटा दिए, ठीक है। एसर्टिव सेंटेंस की सबसे बड़ी विशेषता है कि वो जो है सब्जेक्ट के बाद तुरंत मेन वर्ब आती है या वर्ब आती है और उसके बाद फुल स्टॉप होती है। ये एसर्टिव सेंटेंस की विशेषता होती है। तो आप देखिए, he says to me, to को हटाया, मी के अनुसार सेज को टेल्स कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि ही जो है सिंगुलर सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर वर्ब हो गई, तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब आती है, हमारा वाक्य सही है और कनेक्टर that का प्रयोग कर दिया, ठीक है। अब देख लेते हैं दूसरा सेंटेंस। He says, यहाँ का रिपोर्टिंग स्पीच है, Ram is not a good boy, ये रिपोर्टेड स्पीच है और नॉट को देखें तो नो सेंस में है, अर्थात निगेटिव है, ठीक है, निगेटिव मीनिंग दे रहा है। तो सेज के बाद कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, सबसे पहले हम कनेक्टर का प्रयोग करेंगे और कनेक्टर क्या होगा, दैट होगा। He says को उतार लेंगे, क्यों उतार लेंगे? इसलिए क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ नहीं है और इस वाले भाग में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं तब जब ये भाग प्रेजेंट में हो या फ्यूचर में हो तब। ये हो जाएगा Ram is not a good boy, full stop. अब नो सेंस में हमारा, नो सेंस में या निगेटिव में हमारा हो गया, ठीक है। तो he says that, यहाँ का that connector काम किया, रिपोर्टिंग स्पीच को जोड़ दिया, रिपोर्टेड स्पीच को जोड़ दिया, रिपोर्टिंग रिपोर्टेड स्पीच रिमोट और रिपोर्टिंग स्पीच को जोड़ने का काम दैट का कर रहा है। और नॉट को अगर देखें तो निगेटिव सेंस दे रहा है और यहाँ पर इज को देखें तो यहाँ पर यस सेंस है। तो यस सेंस और नो सेंस अर्थात पॉजिटिव और निगेटिव आप समझ गए होंगे और रूल भी आप समझ गए होंगे कि यदि रिपोर्टिंग स्पीच का जो है वर्ब या टेंस प्रेजेंट में है तो इस वाले भाग के टेंस में या वर्ब में कोई परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात इसका वाज नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ सेज है और ऑब्जेक्ट नहीं है इसलिए सेज ही रह दिया गया, यहाँ मी है इसलिए यहाँ का टेल्स कर दिया गया, ठीक है। तो ये आपको रूल क्लियर हो गया होगा। अब हम आपको रूल बताएंगे फ्यूचर का। अब हम फ्यूचर टेंस को देख लेते हैं। तो नियम क्या है, यदि रिपोर्टिंग स्पीच के वर्ब, रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब फ्यूचर में हो, अर्थात विल और शैल से विल और शैल हेल्पिंग वर्ब हो, ठीक है, तो विल शैल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो क्या होगा, रिपोर्टेड स्पीच में कोई परिवर्तन नहीं होगा, टेंस में या वर्ब में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं। एक बार फिर से सुनते हैं कि यदि रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब या टेंस प्रेजेंट में होगा या फ्यूचर में होगा तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस या वर्ब में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब यहाँ पर टू है और मी ऑब्जेक्ट है, से जो है मेन वर्ब है, ठीक है, और विल जो है हेल्पिंग वर्ब है।
और ही जो है सब्जेक्ट है, ठीक है। तो क्या करेंगे, टू को टू को देखते हुए, क्योंकि ऑब्जेक्ट है यहाँ पर इसको हमने टेल कर दिया, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट है, टेल मी हो गया और इसके पहले he will जोड़ दिए। अब ध्यान देना है आपको, इस विल और शैल को नहीं छेड़ना है, विल और शैल को नहीं छेड़ना है, ठीक है, या नहीं बदलेगा। He will tell me और कनेक्टर के रूप में दैट ले आ रही है, ठीक है। और ये वाला भाग पूरा उतर गया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर विल या शैल है। Will shall रहने पर यहाँ के टेंस में अर्थात is was किसी भी चौबीस सहायक क्रियाएं हैं या मेन वर्ब है, उसमें कोई भी परिवर्तन, टेंस में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। तो दैट हो गया Ram is a good boy, ठीक है, फुल स्टॉप लग गया, यहाँ का कामा यहाँ का कामा हट गया और यहाँ पर फुल स्टॉप लग गया और कनेक्टर के रूप में जो है दैट का प्रयोग हो गया। टेल यहाँ इसलिए किए क्योंकि यहाँ मी ऑब्जेक्ट है, से को हम टेल तब करेंगे जब ऑब्जेक्ट रहेगा तब। दूसरा सेंटेंस देख लेते हैं, he will say reporting speech है, Ram is a good boy यहाँ का रिपोर्टेड स्पीच है, यहाँ पर बंद है, दोनों कामा के अंदर बंद है, रिपोर्टेड स्पीच है, बाहर है जो है ये रिपोर्टिंग स्पीच है और ऑब्जेक्ट नहीं है, इसलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, कनेक्टर that का प्रयोग कर लेंगे, किसमें, असर्टिव सेंटेंस में। ही लिए सब्जेक्ट उतार लिए, विल उतार लिए क्योंकि छेड़खानी शैल और विल में नहीं करेंगे, और से को से ही रहने देंगे क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं है, और फिर यहाँ वाले किसी भी टेंस में या वर्ब में पर कोई भी छेड़खानी नहीं करेंगे, ऐसे उतार लेंगे। ये हो जाएगा Ram is a good boy, ठीक है, और फुल स्टॉप लगा दिया, कनेक्टर का प्रयोग कर दिया, ठीक है, दोनों स्पीच को, रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच को जोड़ दिया असर्टिव सेंटेंस में, कौन सा, दैट जोड़ दिया, और से को से ही रहने दिया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पर मी ऑब्जेक्ट था इसलिए से को हमने टेल कर दिया। तो इस तरह से जो है आप एक बार फिर सुन लीजिए कि रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब, यदि रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब किसी भी प्रेजेंट या किसी भी फ्यूचर में है तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस या वर्ब में कोई परिवर्तन नहीं होता है। Will shall को हमने आपको बताया अर्थात फ्यूचर रहेगा तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब या टेंस में नहीं होगा। सेज को बताया अर्थात प्रेजेंट को बताया, रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब या टेंस में कोई परिवर्तन नहीं होगा। असर्टिव सेंटेंस का जो कनेक्टर है वो दैट है, दोनों स्पीच को जोड़ देता है। अगर आप जो है पंक्चुएशन में जाएंगे दोनों कामा हट जाएगा, अर्थात सिंगल इन्वर्टेड और डबल इन्वर्टेड कामा हट जाएगा, रिपोर्टेड स्पीच का भी और रिपोर्टिंग स्पीच का भी, ठीक है, कनेक्टर that का प्रयोग हो जाएगा। असर्टिव सेंटेंस को कैसे पहचानेंगे, तो असर्टिव सेंटेंस पहचानने के दो हैं, एक यस सेंस का, एक नो सेंस का। तो असर्टिव सेंटेंस जो होगी वो सब्जेक्ट के बाद वर्ब लेकर के आएगी, मेन वर्ब लेकर के आएगी और फुल स्टॉप लगा रहेगा। फिलहाल बस आज के लिए इतना ही। अपने मित्रों में इसको शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलता हूँ कुछ नया लेकर के। धन्यवाद, नमस्कार।